बड़े भाई यूसीएल के क्वार्टर फाइनल का ड्रॉ बाहर आ चुका है और क्लियर समझ में आ रहा है कि काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला क्वार्टर फाइनल, लेकिन क्वार्टर फाइनल से भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा सेमीफाइनल, क्योंकि तुम ये फोटो देखो बड़े भाई काफ़ी ज़्यादा मज़े आने वाले हैं। सेमीफाइनल में ज़्यादा मज़ा आएगा मुझे ऐसा लग रहा है इस फोटो को देख करके, लेकिन क्वार्टर फाइनल भी बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। हर एक टीम और हर एक मैच को डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में। लेकिन आपके मन में ये सवाल होगा कि AKG भाई आप UEFA Champions League के बारे में बात कर रहे हो और वो भी बार्सिलोना की जर्सी पहन करके, <laughs> ये क्या आयरनी कर रहे हो? तो देखो बड़े भाई, बात ऐसी है कि भले बार्सिलोना यूरोप में नहीं है लेकिन हमारे दिल में तो है भाई। This is a tribute to Barcelona. <laughs> उन दिनों को याद कर रहा हूँ जब मेरी टीम भी UEFA Champions League खेला करती थी। Anyways guys, let's talk about भाई साहब about this quarter final. So once again we got to see Real Madrid versus Chelsea. भाई कितने बार दिखाओगे एक ही गेम, बस कर लो बस कर लो। लेकिन सच बात बताऊं तो ये गेम काफ़ी बेहतरीन नज़र आ सकता है, ठीक है। Chelsea tenth on the table Premier League, but recently उनकी फॉर्म अपलिफ्ट हुई है। हमने देखा UEFA Champions League में भी, हम देख रहे हैं प्रीमियर लीग में भी अच्छे रिजल्ट्स दे रही है Chelsea. लेकिन भाई आपके सामने यदि champions of Europe Real Madrid, जिनको आप भाई कभी भी जो है वो रूल आउट नहीं कर सकते हो चैंपियंस लीग जीतने से, तो Real Madrid वर्सेस Chelsea अपन को फिर से देखने को मिलेगा। एक बार मैं आपको याद दिला दूं, पिछले सीजन भी देखने को मिला था जिसमें Real Madrid ने हराया था स्टैमफोर्ड ब्रिज में जाकर के Chelsea को, और फिर Chelsea ने काफ़ी अच्छा फाइट ज़रूर दिया था सेकेंड लेग में सैंटियागो बर्नाब्यू में, तीन गोल उन्होंने मारा था, बट फिर गोल्स वगैरह Real Madrid की भी तरफ से आ गए थे और एग्रीगेट के बेसिस में Real Madrid जीत गई थी। और उससे पहले Chelsea ने हराया था भाई साहब Real Madrid को, और शायद वो उसी सीजन में यूसीएल जीते थे if I am not wrong. So once again एक इंटरेस्टिंग फिक्चर, बट Chelsea का record against Real Madrid is really very good. लेकिन बस बात वही हो जाती है ना यार कि यार थोड़ा सा ना कुछ इंटरेस्टिंग होता, जैसे इसी स्टेज में अपन को Real Madrid versus Man City देखने को मिल जाता तो कितना मजा आता। लेकिन टेंशन लेने वाली बात नहीं है ना, वो होगा, बात करेंगे उसके बारे में आगे। अगर अपन मैच कर ले तो Benfica वर्सेस Inter Milan अपन को देखने को मिलेगा। लेकिन इस गेम में ना people are people might sleep on भाई साहब Benfica, सेइंग यार वो तो Benfica है और इधर Inter Milan is performing really well, but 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 you need to think about Benfica twice before thinking कि Benfica बाहर हो सकती है Inter Milan से। एक बार बात कर लें अगर अपन सीरी आ के टेबल में तो Inter Milan जो है वो अभी सेकंड ऑन दी टेबल बैठी हुई है फिफ्टी पॉइंट्स के साथ। फॉर्म उतना अच्छा नहीं बट हाँ ठीक ठाक चल रहा है। रिसेंटली पोर्तो के खिलाफ उन लोग ड्रॉ ड्रॉ करे थे, लेकिन उससे पहले जो पोर्तो के खिलाफ उनका मैच था वहाँ एग्रीगेट में वन नील जीते थे। बट Benfica के बारे में बात कर लूँ, क्लब ब्रूजे के खिलाफ इन्होंने भैया तोड़ फोड़ मचाया था और Benfica अपने लीग में is clearly the best team भाई साहब। प्रीमियरा लीग जो होता है वहाँ पे Benfica 65 पॉइंट्स के साथ ऊपर बैठी हुई है, फर्स्ट ऑन दी टेबल, और लास्ट फाइव गेम्स वहाँ पे जीती हुई है। Benfica का फॉर्म काफ़ी अच्छा दिख रहा है। गंसालो रामोस जिसके बारे में मैंने एक वीडियो में बात करी थी, उसको भूलो मत, वो पोर्तुगल में क्रिस्टियानो रोनाल्डो को रिप्लेस किया था, he has been scoring goals here and there. तो ये Benfica वर्सेस Inter Milan काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी। मेरा बेट है कि Benfica Inter Milan को चकमा दे देगी इस गेम। बात कर लें आगे तो once again a very heavy fixture यहाँ पे मैन सिटी वर्सेस बायर्न देखने को मिलेगा। सो यहाँ पे देखो Bayern obviously it's a team जहाँ पे पेप गार्डियोला ने पहले कोचिंग करी है, लेकिन आपको ये जान करके काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगी, ऐसा एक बार भी नहीं हुआ है कि बायर्न के वर्सेस पेप गार्डियोला ऐसा मैनेजर खेले हों। लेकिन आपको एक और बात बता दूं, बायर्न वर्सेस मैन सिटी कई बार हुआ है, छह बार हुआ है, छह बार में से तीन बार बायर्न जीती है, तीन बार सिटी जीती है। बट, बट सिटी की एट दिस मोमेंट फॉर्म को देख करके मुझे बिल्कुल भी नहीं डाउट हो रहा है कि यार बायर्न को टेंशन दे सकती है सिटी, बिकॉज डिफेंस काफ़ी अच्छा, अटैक में अर्लिंग हालैंड जिन्होंने भैया पांच गोल मारे हैं अपने पिछले गेम में, सात गोल से पेली मैन सिटी। तो भाई ये गेम काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हुआ। क्या बायर्न की डिफेंस मैन सिटी के अर्लिंग हालैंड को रोक पाएगी कि नहीं रोक पाएगी, देखने वाली बात होगी, क्योंकि उन्होंने रोका ना, लेकिन उन्होंने रोका ना पीएसजी के मेसी और एम्बाप्पे को रोक लिए थे, तो क्या हालैंड को भी रोक पाएंगे कि नहीं रोक पाएंगे, देखने वाली बात होगी। बट पेप गार्डियोला एक कोच के मामले में तो ऑब्वियसली सुपीरियर है, अगर मैं गैल्टियर से कंपेयर करूं तो एक काफ़ी हैवी फिक्चर होगा ये, इसलिए मेरी बैट है मैन सिटी जीत जाएगी। देखो अर्लिंग हालैंड का record against Bayern is not that good, उसने शायद छह बार फेस किया है बायर्न को जब वो डॉर्टमुंड में था और वो छहों बार हारा है, लेकिन वहां पे उसकी गोल रिकॉर्ड थोड़े से ठीक ठाक है। आई गेस सात बार फेस किया है, सातों बार जो है वो हारा है, लेकिन उसने छह गोल मारे भी हैं, सो वो जानता है कि बायर्न के खिलाफ गोल कैसे मारना, तो ये देखने वाली बात होगी। काफ़ी interesting fixture, Julian Nagelsmann versus Pep Guardiola, दो of the best in the Europe के मैनेजर देखने को मिलेंगे, मजा आएगा देख करके। मेरा बैट है वंस अगेन मैन सिटी। आखिरी मैच अगेन अ सीरिया का derby, and this is quite interesting because if you see this draw you you can clearly see भाई साहब एक डोमिनेंट सीरिया का, and people keep sleeping on Serie A. But आप देखें AC Milan, Napoli और Inter Milan तीन सीरिया के क्लब्स हैं जो काफ़ी बेहतरीन बात हो जाएगी। बट एक यहाँ पे अपन को आप कह सकते हैं सीरिया का डर्बी है, Napoli versus AC Milan. Napoli एक नंबर फॉर्म में, ओशिमान और वो जो है अपना किवीचा वो भी बहुत बेहतरीन खेलते हुए नजर आ रहा है। और AC Milan at this moment Serie A के टेबल में अपन को जो है वो देखने को मिल रही है fourth on the table with 58 points, और Napoli तो भैया 68 पॉइंट्स के साथ टॉप ऑफ द टेबल चल रही है। रिसेंट फिक्चर्स में Napoli काफ़ी अच्छा खेलते हुए नजर आई भी है। अगर मैं Napoli के यूसीएल के भाई साहब कहानी के बारे में बात करूँ तो फ्रैंकफर्ट के खिलाफ इनका गेम था जिसमें इन्होंने जो है वो उनको मारपीट करके वो गेम जीत लिया था। AC Milan के जो है मैं यूसीएल के फिक्चर के बारे में बात कर लूँ तो टॉटनहम के खिलाफ फर्स्ट लेग में वन नील की विक्ट्री और सेकंड लेग में ड्रॉ, जिसके चलते एग्रीगेट में आगे आ गए। तो मेरा यहाँ पे तो क्लियरली बैट भाई साहब Napoli को है। तो ये हो गई बात क्वार्टर फाइनल की। बट आप एक बार सेमीफाइनल देखें तो क्या पॉसिबल फिक्चर्स अपन को देखने को मिलेंगे। अपन को यहाँ पे हो सकता है देखने को मिले Napoli वर्सेस Benfica, जो ऐसे अंडरडॉग्स वाले टीम आप कह सकते हैं। ऑल्दो Napoli को बहुत लोग अंडरडॉग जो है वो कंसिडर नहीं करेंगे, लेकिन हम कंपेयर करें इन टीम्स को Real Madrid, Chelsea, मैन सिटी, बायर्न, इन टीम के खिलाफ तो ऑब्वियसली वो एक अंडरडॉग नजर आएंगे। लेकिन यार आपको एक चीज़ ध्यान देना पड़ेगा कि यार यहाँ पे अपन को एक बार को ऐसा भी हो सकता है कि Napoli वर्सेस Inter Milan देखने को मिल जाए, या फिर AC Milan versus Inter Milan, एक मिलान डर्बी सेमीफाइनल में देखने को मिल जाए, because it's football ना, यू नेवर नो कि क्या होने वाला है। सो सेमीफाइनल काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा on the upper half. But मैं अगर एक बार बिलो हाफ के बारे में बात कर लूँ तो देखो क्या पॉसिबल आउटकम्स हो सकते हैं। हो सकता है Chelsea बीट करते Real Madrid को, we never know, Harry Potter type को जादू कर दे ग्राहम पॉटर, और हो सकता है ऐसा हो जाए। फिर वहाँ पे सामने आपको मैन सिटी देखने को मिलेगी वर्सेस भाई साहब बायर्न, जहाँ पे हो सकता है अगर मैन सिटी हरा दी बायर्न को तो यहाँ देखो क्या प्यारा सा फिक्चर, एक इंग्लिश जो है वो भाई साहब फैंस के लिए काफ़ी बेहतरीन फिक्चर होगा। Chelsea versus Man City, interesting fixture English Premier League का। लेकिन अगर अपोजिट होता है, अगर बायर्न जीत जाती है और Real Madrid जीत जाती है तो, तो एक ऐसे यूरोपियन टीम्स का अपन को लड़ाई देखने को मिलेगा जिनका काफ़ी ज़्यादा दबदबा है यूसीएल में। तो ये सेमीफाइनल मुझे काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है और रिजल्ट कहीं भी जाए यार, ये सेमीफाइनल काफ़ी ज़्यादा मज़े आने वाला है नो मैटर व्हाट। अगर Chelsea भी जीत जाती है और इधर बायर्न भी जीत जाती है, काफ़ी इंटरेस्टिंग फिक्चर देखने को मिलेगा। अगर Real Madrid जीत जाती है, मैन सिटी जीत जाती है, काफ़ी interesting Pep Guardiola versus Real Madrid देखने को मिलेगा। सो ये हाइप काफ़ी ज़्यादा होगा इस यूसीएल के fixtures का, वो चाहे आप क्वार्टर फाइनल्स ले लो, वो चाहे आप सेमीफाइनल्स ले लो, ये यूसीएल का फिक्चर, ये यूसीएल का ड्रॉ मैं कह सकता हूँ बहुत ही समझ सोच के जो है वो आया है। लाइक ऑब्वियसली वो रहता है, मतलब चीट निकालते हैं उन लोग, ऐसा कुछ चीटिंग वगैरह होती नहीं है। बट अगर इस स्टेज में अपन को शायद Man City versus Real Madrid देखने को मिल जाता तो थोड़ा सा ऐसा लगता कि यार आ, मतलब दो बड़ी टीम निकल जा रही है यार, मज़ा नहीं आएगा। लेकिन देखो कितना बैलेंस्ड है, है ना। बट ये तुमको थोड़ा सा कुछ ऐसा याद नहीं दिला रहा है वो वाले यूसीएल की जहाँ पे स्पर्स, एएक्स ये सब थोड़े से अंडरडॉग्स टाइप की टीम आए थे, सो वो भी नज़र आ रहा है। हो सकता है Benfica सबको मार पीट के सेमीफाइनल में आ जाए, है ना। तो वो एक एएक्स वाली जो रन थी वैसा Benfica भी यंग हो गई है काफ़ी ज़्यादा, तो वो वाली कहानी देखने को मिल सकता है यार। काफ़ी इंटरेस्टिंग ड्रॉ, काफ़ी मज़ा आया। आप मेरे को अपने कमेंट बताओ और अपने Predictions मेरे को ज़रूर बताना कि आपके हिसाब से इसमें कौन कौन जीतेगा। मैं एक बार रिवीजन मारवा देता हूँ। मेरे हिसाब से सेमीफाइनल होने वाला है between Man City and Real Madrid, काफ़ी ज़्यादा मज़े आने वाले हैं। और अगर मैं ऊपर वाले सेमीफाइनल के बारे में बात करूँ तो I particularly think that Benfica will beat Inter Milan and on the other hand Napoli और Benfica का जो है वो सेमीफाइनल देखने को मिलेगा। अब देखते हैं मेरी प्रेडिक्शन सही होती कि नहीं होती है। आप प्रेडिक्शन जरूर छोड़ करके जाना। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में। जिससे टेक केयर, पीस, जय हिंद, वंदे मातरम। एंड टेलीग्राम ज्वाइन कर लो, एक नया चैनल बनाया वहाँ पे मैं पर्सनली आप लोगों से बात करूँगा। चलो बाय बाय।